अलेकुम रखमतुल्लाहिवबरागातुफू गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब उमीद करती होंगे एक नहीं सुबो के साथ खुश्राम देद कहती हूं मैं और अपनी हुपसूरत सुबो की अब्तिदा करते हैं यहां पर भजने वाले हैं जी आर्ट और आर्ट बले तक ज नाश्टा करना और बनाना शुरू करते हूं मेरी मॉर्निंग रूटीन यह है कि मैंने हार्मों थोड़ी सी कलवंजी थोड़ी सी अजवाइन अगर आप यह चाहें दाल चीनी का पाउडर इसको आप गरम पानी में घोल के भी सकते हैं आप ऐसे भी ले सकते हैं और थोड़ आप ने हार्मों पे लेती हूं और यह सब कुछ आपने नीम गरम पानी के साथ लेना है भी समय लायरा हूं ठीक है जी और अब हम अपनी शुगर चेक कर लेते हैं सुगह कब जो मैं उठी थी तो मेरी शुगर थी 136 और अपी नमाज पड़ी और कामकाच किये थोड़े बह 165 यानि सार बज तक नाशता कार लें तो पेस्तर है कुछ भी खा लें कोई फ्रूट और मुझे फ्रूट कारते कारते थोड़ी देर होगी और यह देखें और एपल कीवी बनाना और नाश पती यह बच्चों को सुपो सुपो कार के देती हूं आप भी कोई भी फ्रूट लेना हो तो सुपो सुपो ने हार्मू लिया करें क्यूंकि जो विटामिन सी है वो बाड़ी में कभी भी रहता नहीं और उसको हमेशा बाड़ी को हमेशा विटामिन सी की जरुत होती है वह मैं फ्रूटों से मिलेगी ठीक है थाकि हम पूरा दिन अपना एक्टिव गजार स और विटामिन सी ले सकें अपने बच्चों को भी खुद भी मैं जैसे अब खा सकती हूं कीवी थोड़ा सा बनूंगी यह आज जीगी यहां पर कॉंडों का हत्म दिलाने की त्यारी चल यह है यहां पर मैं बनाने चा रही हूं चले है आर सूची का हल्वा दिखने है रहा अजाए रही हूं सूची का हल्वा बिसम ना रख मन रहे हैं आला हूमार ते नौार है चन्य और हल्वा बनने को रखती है मैंने और अफदाद में बना जा रही हूँ मीठा यानी तो यह थोड़ी मैं डिफरेंट स्टाइल से बना रही हूँ के बच्चे भी खा लें तो इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा एक लीटर जगरी बंदूद और उसमें मैंने डाल दी हैं तीकिना इलाइची खुश्पू के लिए और बाकी सारी चीजे मैंने थोड़ा सा कस्टड ले लिया था सुमया ले ली थी और मैं यह इसमें कि गुड़वारी खीर बनाएंगे और यह बहुत ही मतेगी बनेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिसमिल्ला राखमाद रहीम अब मैं सबसे पहले इसमें डाल दिया है कस्टड आज कॉंडों के वज़ा से जो है वो सब कुछ मेरे जल्दी-जल्दी करना पा रहा था इस चुछ मेरे चल रही थी अच्छी तो मैंने कहा कि आज मैं भी थोड़ी चीटिंग डे सेलिवरेट कर लोंगी कॉंडों का हत्म भी है और थोड़ी वॉक एक्स्रा कर लोंगी अब इसमें मैंने गुड़ सब से पहले डाल दिया था ताके वह साथ सब बिगल जाए तो इसको चाहिए दूद्ध और दूद्ध मैं यहां पर एक कप तकरीब अडाल लिया था और उसमें मैंने मिक्स का दिजी चीनी और मक्षम तो यह मैट किया अज पहली दफा बना रही हूं बलके घर में अपने कॉंडों का हत्म ही पहली दफा दिला रही हूं अकेले क्योंकि इजा इसमें बेकिंग पाउडर और यह मैंने एक कप तकरीबान मक्षन को यह रेसीगी को गरम करके इसमें डाल दिया है तो अब मैंने फ्राय करने रख रही हूं ऑई बिसमिल्ला रख्मान ररहीम तो ऑईल ताके हलका हलका गरम हो जाए क्योंकि इसको एक दम तेज गरम पर नह आटा मैंने गून लिया था उसका और यह बिल्कुल ना सख्त रखना है ना ज्यादा सॉफ्ट रखना है और साथ मेरे पुरियों का भी आटा गून लिया था पुरियों के आटा के लिए मैंने फुल खौन आटा लिया था और उसमें मैंने जो है वो थोड़ा सा डाला था आटागुद के त्यार हो गया है और यह सफा मेरे साथ हेल्प कर रही है उसने गोल गोल यह मुझे बना के दी है और यह देखें मैं फ्राइ कर रही हूं और यह बहुत ही मज़े की बनी थी और यह देखें जी यह राइट प्राइट ब्राउन हो चुकी है इनको थोड़ा सा हो और पका लेंगे इनको बिल्कуса हली की आज़ पकाना है ताके यह जलें ना क्योंकि इसमें सूची है तो यह बहुत जल्दी जलना शुरू हो जाती है तो यह जी बान के तियार हो चुकी है तिक्यां नीथी तिक्यां जो कि मैं कुंडो के लिए बना रही हूं यह मैंने खोल थोड़ी छोटी बनाई थी और अब मैंने थोड़ी सी बड़ी बनाना स्टार्ट करती थी कि अब मेरे साथ सफ़ा और मालीन दोनों हेल्प कर रही थी यह देखें आप और यह देखें जी चिक्यां बान की त्यार हो चुकी हैं आप इनको ट्राइ कीजिएगा और यह बहुत ही मज़ेगी हैं और बच्चे बहुत शोग से इनको खाते हैं और इंजॉय करते हैं कम्प्लीट रेस्पी इन्शाला मैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी यह बस एक तीन मैंने सारी जो चीज़े बनाई थी तो मैंने सोचा कि साथ साथ चुटे चुटे क्लिप भी बना लों कि क्या क्या बना था यह देख रहे हैं आपके इनकी शकल कितनी प बिस्मिल्लाहِ الر Chair को और रहे हैं एपनी पूरियों के लिए मैंने जरा सा भी मायदा नहीं डाला इसको मैंने फुल कौन आटे के साथ ही बनाया है ताके इसको मैं भी खा सकूं तो ये थोड़ी अच्छी गोल तो नहीं बन रही, लेकिन ये टेस्ट में बढ़ी अची थी, और ये देखें, इसको भी इतने तेज ज़धा गरम और और में नहीं पकाएंगे, इसको हलके से आएल में पकाएंगे और ये एक तरफ से पकेगी तो इसको निकाल लेंगे तो ये भी बहुत ही मज़ेगी बनी थी और बच्चों ने भी बहुत इंजॉय किया था इन पुरियों को चलेंजी निकाल लेते हैं इस पुरी को आप मैदे के बगार भी पुरियां बना सकते हैं य जो कितनी ही सौफ्ट बनी हैं ये देख सकते हैं आप चलें जी मीरे सारी चीज़े माशारा बन के त्यार हो चुकी हैं मैने कीमा सुमाईया हलवा और मीठे में मीची जिक्यां और पुरियां सब कुछ बनाके त्यार का लिया है अब हम जो है वो कमरे को डेकुरेट कर रहे थे और ये मैंने पंच्टन पाक की दिये जलाए थे और ये अलम है और दूद और पानी रखा था आज इमाम जाफर सादक अलाहिससलाम के हम नजर दिला रहे थे और आला ताला ये कबूलो मन्सूर फरमाएं आमीन सुमामीन अब मालीन जो हैं वो खत्म दिलाएंगी तो चले जी सुनते हैं अर की मा अर ये है हल्वा और अब खत्म दिलाएंगी आओज ब लाहिन शुतान जिलाएंगी तो झालाएंगी तो आओज परब इननास मलीक इननास विलाह इननास मिन शर्ड़ वस्वास लवन नास विलाएंगी तो झालाएंगी ब लवस्रिष की सुदोह एननास मिन जनते हANS- ब सिम लुल्ठ इनननास ल्म उन्हर लन्हाइशादे कि लुकत, ल्म उन्हें सहसे की, भर्म वर्हिएं कुल। लियुध लियुद वुब, लियु झैसे कुल justement, लियुद у्नाहद, लियुद देल्ल। जहा का फिरुन यहा काफिरों लओर माता एने आंठ उमा का अबल वनाना अबले अ tour अब हम करने जा रहे हैं, दुपहर के खाने के बाद, फोटी मिनट या फोटी फाइफ मिनट जितनी भी हो सकी, वाक, वाक टाइम, आज मैंने एट पॉइंट इंसुलीन लिया था, और फूट में मैंने ओरिंज खाया था, नाश्टे में आज हम लोगोंने हलवा पॉड़ी खाया था, क्यूंके आज कुंडे थे और मैंने पॉड़िया जो है, वो फूल खॉन, अपना बहुत सा ख्याल रखियागा, दौाओं मेरा याद रखियागा, इंशाला मिलते हैं, तो मेरे साथ हैं मेरे बेटियां, अल्हाफ उनल झाले ठाले हुआ है, यू वो खॉआ हैं, वो तो मेरे बीखिया ये रहाद कऱ़्दी जले जलेचल लग़ी खाईटियागा, चाल क्यी च रख़ेश्स, रहाद हैं, झाल मेरे बिख्ड़दियागा, बाल मेरेको मेरे ची डिखोंके भी चाएब jogo हैं, झाल झाल